हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों 28 और 29 दिसंबर Mithun rashi वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है ये दिन, मित्रों आपको बताएंगे। इन दो दिनों में कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान स्थिति में वृद्धि हो सकेगी, आप अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन कर सकोगे। इसके लिए क्या करें, क्या ना करें, क्या कहते हैं आपके सितारे, आपका लकी कलर, लकी नंबर इन दिनों में कौन सा रहने वाला है आपको बताएंगे। आपके व्यापार, करियर और आपके लव लाइफ में तथा आपके जीवन में आपके ग्रह गोचर कौन-कौन से सकारात्मक परिवर्तन कर रहे हैं, इन सभी के बारे में जानेंगे विस्तार से। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आज Mithun rashi वाले जातकों को बताना चाहूंगा कि आपके भाग्य के सितारे आज काफी बुलंद रहने वाले हैं। आपको अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर परिणामों की प्राप्ति इन दिनों हो सकती है। कामकाज में आपको सफलता मिलेगी। अगर आप किसी धार्मिक संस्थान से जुड़े हैं तो आपको लाभ जरूर मिलेगा। आपका दाम्पत्य जीवन खुशहाल बना रहेगा। व्यावसायिक प्रगति के लिए दिन काफी अनुकूल रहने वाले हैं। 28 और 29 दिसंबर का दिन आप किसी नए काम के बारे में सोच सकते हैं। आपका स्वास्थ्य फिट रहेगा। आप दोस्तों से मिलेंगे। ऑफिस में आपके कार्यों की प्रशंसा भी पूरी तरह से होने वाली है। कामकाज में आप बहुत हद तक सफल हो सकते हैं। आप अपने काफी बेहतर तरीके से अपने जीवन को जी सकते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि Mithun rashi की महिलाओं के लिए इन दिनों काफी अच्छे सुनहरे अवसर की प्राप्ति हो सकती है। आपको अपने जीवन साथी, अपने बाल बच्चों तथा पारिवारिक सदस्य के साथ कहीं घूमने या फिर कहीं पिकनिक मनाने का योजना बना सकते हैं। मित्रों, महिलाओं के लिए 28 और 29 दिसंबर का दिन कोई खास खबर लेकर आ रहा है। आपका आर्थिक पक्ष पहले की अपेक्षा और भी बेहतर रहेगा। आपको माता-पिता का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। ऑफिस का पेंडिंग काम आप 28 दिसंबर को पूरा कर सकते हैं। मित्रों, इस राशि के छात्रों को पढ़ाई के प्रति विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है। सामाजिक स्तर पर आपका रुतबा बढ़ेगा। आपको बताना चाहेंगे कि Mithun rashi के जातकों के लिए इन दिनों काफी अच्छी अच्छी योजनाओं को प्राप्त कर सकते हैं। Mithun rashi के जातकों को बताना चाहूंगा कि आप किसी नए काम की योजना को बना सकते हैं। प्राइवेट नौकरी करने वालों को 28 और 29 दिसंबर के दिन कोई नया प्रोजेक्ट मिल सकता है। आय के स्रोतों में वृद्धि होगी, आप उसे पूरा करने में सफल होंगे। छात्र अपने मित्रों के साथ किसी सब्जेक्ट को लेकर चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामलों में दिन थोड़ा उतार चढ़ाव वाला रह सकता है, परंतु किसी तरह के व्यर्थ के झगड़े में पड़ने से आपको इन दिनों बचना चाहिए। साथ ही अपने वैवाहिक जीवन को बेहतर बनाने के लिए आपको अपनी गलतफहमियों को दूर करना पड़ेगा। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपका मन सामाजिक कार्यों की तरफ हो सकता है।
आर्थिक लाभ के लिए आपको दूसरे शहर की यात्रा करनी होगी। पड़ोसियों के बीच आप तारीफ कर सकते हैं। मित्रों माता पिता अपने बच्चों को मनोरंजन के लिए बाहर घूमने ले जा सकते हैं। आप किसी नए काम के लिए प्लानिंग भी इन दिनों कर सकते हैं। कुछ नए कॉन्टैक्ट आपकी लिस्ट में शामिल होंगे, लेकिन किसी से बातचीत करते समय आपको अपनी वाणी पर संयम निश्चित तौर पर बरतनी होगी, अन्यथा आपकी बनी बनाई बात भी इन दिनों बिगड़ सकती है। मित्रों 28 और 29 दिसंबर के दिन आप शाम को कहीं घूमने की प्लानिंग कर सकते हैं या फिर किसी मंदिर में दर्शन के लिए जा सकते हैं। आपकी कोई इच्छा आज पूरी हो सकती है। कुछ लोगों से आपको शुभ कामों में मदद मिलेगी। जीवन साथी से आपको पूरा सहयोग मिलेगा। मित्रों, अधिकारियों से आपको इन दिनों अच्छा कॉम्प्लीमेंट मिल सकता है, जिनसे कि आपका उत्साह बढ़ सकता है। संतान को कोई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होगा, जिससे आपके काम की लिस्ट थोड़ी कम होती दिख रही है। आप किसी काम में बेस्ट परफॉर्मेंस देने के लिए कुछ नया तरीका अख्तियार कर सकते हो। करियर के लिए 28 और 29 दिसंबर का दिन मील का पत्थर साबित होगा। किसी काम के पूरा होने पर आपको प्रसन्नता मिलेगी, साथ ही हर कोई आपकी बातों को सुनेगा। आपके काम में सीनियर का पूरा योगदान रहेगा। प्रेम संबंधों में मजबूतियां आएंगी। आपको व्यापार में अचानक धनलाभ का अवसर प्राप्त होगा। सेहत के मामलों में आप खुद को ताजगी से भरा महसूस कर सकते हैं। 28 और 29 दिसंबर का दिन आपके लिए अत्यंत लाभकारी रहेगा। ऑफिस में किसी जरूरी काम को पूरा करने के लिए पिछली कंपनियों का अनुभव आपके काम आ सकता है। किसी नए व्यवसाय में आप अपना पैसा लगाने के बारे में सोच सकते हैं। साथ ही 28 दिसंबर के दिन आपको कोर्ट कचहरी के मामलों से दूर रहना होगा। आपको अपने स्वास्थ्य के लिए एक्सरसाइज रखना जरूरी होगा। लवमेट कहीं घूमने की प्लानिंग बना सकते हैं। शाम को परिवार के साथ जरूरी बात आप कर सकते हैं। मित्रों, आपका दिन बेहद खुशनुमा रहेगा। आप जिस भी काम को करोगे वह पूरा होने से कोई रोक नहीं सकता। आप 28 और 29 दिसंबर के शाम को घरेलू सामानों की खरीदारी के लिए मार्केट भी जा सकते हैं। आप किसी पुराने मित्र से मिलने उसके घर पर जा सकते हैं। अधिकारी वर्ग आपके काम से प्रसन्न होंगे। आप किसी नए आय के स्रोत का फायदा उठा सकते हैं। आप नए लोगों से संपर्क में आओगे, इससे आपको काफी फायदा मिलेगा। परिवार वालों के साथ आपके संबंध बेहतर बनेंगे। परिवार में चल रही पारिवारिक क्लेशों को दूर करने के लिए 28 और 29 दिसंबर का दिन काफी बेहतर है। आप अपनी गलतियों को स्वीकार कर लोगों के बीच अपनी गलतियों को स्वीकार कर आप अपने पारिवारिक सदस्यों को अच्छे से पारिवारिक संबंधों को बेहतर बना सकते हैं। ऑफिस में आपके काम की तारीफ होगी, आपका कॉन्फिडेंट लेवल भी बढ़ेगा। परिवार में सबके साथ बेहतर संबंध स्थापित होंगे। रिसर्च के कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। किसी नए प्रोजेक्ट पर काम करने से पहले मित्रों से सलाह लेना आपके लिए फायदेमंद होगा। जीवन साथी के साथ धार्मिक स्थलों की यात्रा पर आप जा सकते हैं। यह यात्राएं आपके लिए बेहद सुखद रहने वाली हैं। आपके बच्चे आपकी बातों को समझ सकेंगे। आपको कुछ जरूरी कामों में दोस्तों से मदद मिलेगी। साथ ही कई दिनों से अटका हुआ पैसा आपको वापस मिल सकता है। रुके हुए कार्य आपके पूरे होते दिख रहे हैं। 28 और 29 दिसंबर का दिन छात्रों के लिए बेहतर परिणाम वाला होगा। आपको किसी प्रतियोगी परीक्षा से रिलेटेड कोई शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। आर्थिक क्षेत्र में स्थिरता बनी रहेगी। परिवार में सुखद वातावरण का माहौल रहेगा। दाम्पत्य संबंध में भी मधुरता से भरपूर रहने वाला है। किसी काम को लेकर आपकी उलझनें कम होती दिख रही हैं। कला के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए 28 और 29 दिसंबर का दिन बेहद अच्छा रहेगा। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इन दिनों आप अपने कार्यों के प्रति सतर्क रहें। आपको कोई खास काम पूरा होते दिख सकता है। कोई खास काम पूरा होने से आपके खुशी बढ़कर जाएगी। आपको बताना चाहेंगे कि 28 और 29 दिसंबर के दिन शाम तक आपको कोई अच्छी खुशखबरी मिल सकती है। सोसाइटी के लोग आपके व्यक्तित्व से बेहद प्रसन्न रहेंगे। आप अपनी ताजगी से परिपूर्ण रहेंगे। लव मेट के साथ आपका दिन बेहतर गुजर सकता है। आपकी बातों से कुछ लोग प्रभावित भी होंगे। सोचे हुए कार्यों की गति मजबूत होंगी। आपको धन लाभ के कई मौके इन दिनों मिल सकते हैं। पारिवारिक काम को पूरा करने में घर के सभी सदस्यों का सहयोग आपको प्राप्त होगा। कोई सहपाठी आपसे अपनी बातों को शेयर कर सकता है। आपको सबकी मदद करके चलना होगा, क्योंकि आगे भी आपको मदद की जरूरत पड़ सकती है। इस राशि के छात्रों के लिए 28 और 29 दिसंबर का दिन काफी बेहतर रहने वाला है। आपको अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर परिणामों की प्राप्ति होगी। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी। हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, 28 और 29 दिसंबर Mithun rashi वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है ये दिन, मित्रों आपको बताएंगे। इन दो दिनों में कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज्यादा सफलता, आपके मान सम्मान स्कृति में वृद्धि हो सकेगी, आप अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन कर सकोगे। इसके लिए क्या करें क्या ना करें, क्या कहते हैं आपके सितारे, आपका लकी कलर लकी नंबर इन दिनों में कौन सा रहने वाला है आपको बताएंगे। आपके व्यापार, करियर और आपके लव लाइफ में तथा आपके जीवन में आपके ग्रह गोचर कौन-कौन से सकारात्मक परिवर्तन कर रहे हैं, इन सभी के बारे में जानेंगे विस्तार से। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आज Mithun rashi वाले जातकों को बताना चाहूंगा कि आपके भाग्य के सितारे आज काफी बुलंद रहने वाले हैं। आपको अपने कार्य क्षेत्र में बेहतर परिणामों की प्राप्ति इन दिनों हो सकती है। कामकाज में आपको सफलता मिलेगी। अगर आप किसी धार्मिक संस्थान से जुड़े हैं तो आपको लाभ जरूर मिलेगा।
आपका दाम्पत्य जीवन खुशहाल बना रहेगा। व्यावसायिक प्रगति के लिए दिन काफी अनुकूल रहने वाले हैं। 28 और 29 दिसंबर का दिन आप किसी नए काम के बारे में सोच सकते हैं। आपका स्वास्थ्य फिट रहेगा। आप दोस्तों से मिलेंगे। ऑफिस में आपके कार्यों की प्रशंसा भी पूरी तरह से होने वाली है। कामकाज में आप बहुत हद तक सफल हो सकते हैं। आप अपने काफी बेहतर तरीके से अपने जीवन को जी सकते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि Mithun rashi की महिलाओं के लिए।